आंदोलन ज़रूर सफल रहा है, आंदोलन की सफलता से मुझे वो नहीं है। सफलता ये कि हम तो लड़ाई उस बात की लड़ रहे थे कि हमारी पॉकेट में सौ रुपया था, आपने छीन लिया, उसके बाद में उसका उस नोट को तोड़ मरोड़ के और जाने कितना नुकसान करके उसको खंडित कर दिया। खंडित करने के बाद आपने कहा अच्छा चलो वापस ले लेते हैं। तो कमोबेश ये स्थिति है कि आपसे हमने तो मांगा नहीं था, आपने अचानक ला करके ये तीन कानून हम पे इम्पोज कर दिए और इम्पोज करने के बाद में हमने इसका विरोध शुरू किया। पहले एक राज्य विशेष में किया, फिर हम राज्य से निकल करके राजधानी की तरफ बढ़े। हम राजधानी की तरफ जब बढ़े तो आपने हम पे लाठियां चलाई और जाने क्या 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 किया। मैंने पिछले साल इत्तेफाक से 29 नवंबर को ही अपना एक एडिटोरियल लिखा था और उस एडिटोरियल में मैंने जो लिखा था, मैं उसकी हेडलाइन बताते हुए आपको दिखाता हूं कि आज वो चूंकि facebook पे पड़ा था तो facebook अपडेट करता है साल कंप्लीट होने पे, तो उसने किया।
हम्म।
मैं लिखा था, अन्नदाता के सवालों का जवाब दीजिए, लाठी नहीं। तो ये जो मैंने लिखा था, मैं उसी पे आता हूं कि उस दिन आज का ही दिन था, अंबाला में जब वो पंजाब से अंबाला की सीमा में और हरियाणा की सीमा में इंटर कर रहे थे तो लाठियां चली थी, जाने कितने घायल हुए थे, उन पे मुकदमे दर्ज हुए थे आज मतलब 28 तारीख की तिथि में। और आप ये देखिए, <coughs> ये लगातार क्रम जारी रहा, रोज ये हो रहा था। बहरहाल किसान लड़ता भिड़ता किसी तरह दिल्ली की सीमा तक पहुंच गया। जब पहुंच के वहां जम गया और उसने धीरे धीरे उसका पूरा प्रभाव बढ़ने लगा और जब सरकार हिलने लगी, और सरकार कब हिली? जब यह लोग वोट की चोट की स्थिति में आ गए, जब राजनीतिक सत्ता खतरे में दिखने लगी, तब सरकार ने उसको वापस लेने की घोषणा कर दी। मोदी ने मोदी ने कर दी, सरकार कहना गलत हो। तो नरेंद्र मोदी अचानक प्रकट होते हैं और कहते हैं वापस लेते हैं। हम समझा नहीं पाए। साहब, समझाना तो आपको संसद में था, क्यों नहीं संसद में चर्चा की आपने? और जिस तरह आपने पास किया था, जिस तरह से उसको लेकर के आपने पूरा लोकतंत्र की हत्या की थी, उन सारी बातों पर गौर करने का विषय तो आपने इस तरह से किया। इसके बाद जब किसान बैठ गया तो आपने उसे खालिस्तानी, आतंकवादी, पाकिस्तानी, चाइना फंडेड और जाने क्या क्या और देश विरोधी ताकतें और राष्ट्रद्रोही और जाने क्या क्या आपने नहीं कहा। कुछ भी कहने से आप नहीं चूके। खुद नरेंद्र मोदी ने संसद के अंदर इन्हें आंदोलनजीवी, परजीवी, जाने क्या क्या कहा। तो ये संज्ञाएं आपने दी हैं, किसी और ने नहीं दी। और हमारे साढ़े सात सौ किसान इस पूरे आंदोलन के दौरान डिफरेंट उसमें शहीद हो गए। उस चीज के लिए शहीद हुए जो उनका अपराध नहीं था, जो आपने जबरदस्ती उन्हें गिफ्ट देने की कोशिश की थी। आपके लिए वो गिफ्ट था, उनके लिए आप इंपोज कर रहे थे, लाद रहे थे, और वो लादने की स्थिति में नहीं थे क्योंकि वो दबे, इतने दबे पहले ही हैं कि रोजाना उनतीस किसान आत्महत्या कर ले रहा है। तो सब आप तो इस स्थिति में थे और फिर आप सुख भोग रहे थे। उसी दौर में आप जो है साढ़े आठ हजार करोड़ का अपने चलने के लिए विमान लेते हैं। उसी दौरान जो है, जिस दौरान वो मर रहे थे, आप अपने आलीशान महल बनाने की दिशा में काम कर रहे थे। आप दिल्ली के उस इलाके में सेंट्रल विस्टा के नाम पे जो कर रहे थे वो सामने है। जब लोग मर रहे थे, यहां किसान मर रहे थे, वहां कोविड से लोग मर रहे थे, देश मर रहा था। और जब देश के लोग मर रहे थे, तमाम चीजों से विचलित थे, दवाएं नहीं थी, हॉस्पिटल नहीं थे, बेड नहीं थे, और फिर भी किसान डटा रहा। न उसने धूप की परवाह की, न उसने छां की परवाह की, न उसने सर्दी की परवाह की, न उसने पानी की परवाह की। वो भीगा भी और वो हुआ, और उसके बावजूद आपकी लाठी भी खाया, उसके कैंपों में आग भी लगाई गई, उसके ऊपर तमाम लांछन भी लगाए गए, मुकदमे दर्ज किए गए। ये सब झेल के वो खड़ा था। और ये झेल जब उसने चुनाव में आपको हार दिखाना शुरू कर दिया तब आप आए।
ठीक है।
तो साहब ये जीत से ज्यादा एक आंदोलन की शक्ति है, उसका नतीजा है कि आज आप मजबूर होकर के संसद में लाए। और आज भी आपने लोकतांत्रिक तरीके से उस पर नहीं किया। आपने संसद में बिल पेश किया था वापस लेने का, तो उस पर चर्चा होनी चाहिए थी। ये सारे फैक्ट जो मैं आपके चैनल पे बता रहा हूं वो संसद में आने चाहिए थे, लेकिन आपने नहीं करने दिया। आपने संसद सदस्यों को रोका और फिर बाद में सदन स्थगित किया। आपने पिछले मानसून सत्र में जो इन सब चीजों को लेके हंगामा हुआ था उस पर एक्शन आज लिया और बारह सांसदों को आपने सस्पेंड कर दिया। इससे ज्यादा बुरी स्थिति और अलोकतांत्रिक स्थिति हो सकती।
ठीक है।
और आप हमसे जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें यूट्यूब पर, फॉलो करें ट्विटर पर और लाइक करें facebook पर। और ज्यादा जानकारी के लिए आपको टाइप करना होगा सिर्फ newsnasha.